नमस्कार, स्वागत है आपका India News InKhabar में और मैं हूं मनोज कुमार। नए Transport Vehicle Act के खिलाफ जो आज हड़ताल चल रही है, स्ट्राइक चल रही है United Front of Motor Transport Association की, उसका व्यापक असर देखने को मिल रहा है।
कॉन्ट्रैक्ट कैरेज की हजारों बसों के अलावा ऑटो, टैक्सी और मिनी बसों की प्रमुख यूनियन भी हड़ताल में समर्थन दे रही हैं। हड़ताल का असर मेट्रो डीटीसी की बसों पर नजर।
क्योंकि ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने पहले ही कह दिया था, सरकार को चेताया था कि पहले सरकार अपनी व्यवस्था और सिस्टम को दुरुस्त करे, उसके बाद इतना भारी भरकर भरकम जुर्माना लगाए। तो काफ़ी इसका व्यापक असर देखने को मिल रहा है और हड़ताल की वजह से राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में कई स्कूल आज बंद हैं। दिल्ली मेट्रो और डीटीसी की बसें हालांकि चल रही हैं। United Front of Transport Associations यानी यूएफटीए ने हड़ताल का आह्वान किया है और इस संगठन के महासचिव ने पहले ही कह दिया था कि राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र के 50 से ज़्यादा यातायात संगठन और यूनियन इसमें हिस्सा ले रहे हैं। तो काफ़ी व्यापक असर इसका देखा जा रहा है इस हड़ताल का। चूँकि राष्ट्रीय राजधानी में एनसीआर में दिल्ली में सुबह लोगों को कार्यालयों तक जाने में काफ़ी परेशानियां हुई, क्योंकि ये जो हड़ताल था उसके बाद से निजी बस, टैक्सी, ऑटो रिक्शा और जितने भी प्राइवेट एजेंसियां हैं जो कि वाहनों का संचालन करती हैं एनसीआर में, सबका चक्का आज जाम रहा, जिसकी वजह से ऑफिस जाने वाले लोगों को खा, खासा परेशानी हुई। सिर्फ डीटीसी की बसें चलती हुई दिखाई दी, दिल्ली मेट्रो चल रहा है, लेकिन परिवहन का लगभग 30 से 40 फीसदी बोझ इन निजी वाहनों पर रहता है, जिसकी वजह से इस हड़ताल का एक बड़ा असर देखने को मिल रहा है। क्योंकि जैसा कि मैंने जिक्र किया, हड़ताल मोटर वाहन अधिनियम के प्रावधानों में संशोधन के खिलाफ बुलाई गई है। यूएफटीए ने सड़क यातायात जुर्माना में हुई बढ़ोतरी समेत मोटर वाहन अधिनियम के कुछ अन्य प्रावधानों को वापस लेने की मांग की है और जिसकी वजह से आज लगभग 50 से ज़्यादा जो यातायात संगठन हैं और जो एसोसिएशन है उन्होंने इसमें हिस्सा लिया है और जिसकी वजह से ये जो तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं इसमें देखेंगे कि किस प्रकार से सड़कों पे लोग भागम भाग करते हुए दिखाई दिए और जो भी निजी जो वाहन है वो सड़क पर अगर आने की उनकी कोशिश भी हुई, ओला वगैरह जो निजी संचालक हैं जो कि वाहनों को चलाते हैं वो अगर सड़क पर लेकर उतरने की कोशिश भी करते दिखे तो उसका जमकर इन संगठनों ने विरोध किया, उनको सड़कों से वहां मारकर भगा दिया। इस तरह की भी तस्वीरें वहां से देखने को मिली हैं। इन तस्वीरों में आप देखेंगे कि किस प्रकार से लोगों को जूझना पड़ रहा है, चाहे लोग रेलवे स्टेशन की तरफ कूच कर रहे हों या फिर जिन्हें अस्पताल जाना है या फिर दैनिक कार्यों को निपटाना है, सड़कों पे ये भागम भाग की तस्वीरें हकीकत बयां कर रही हैं कि कितना असर, एक बड़ा असर इसका हुआ है।
कि जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है उसका इंतजार कर रहे हैं, लेकिन आज जो कैब हैं और कई ऐसे दूसरे सार्वजनिक वाहन हैं जो लोगों को नहीं मिल पा रहे हैं और नए motor vehicle act को लेकर ये हड़ताल की गई है, जिसकी वजह से तमाम लोग परेशान हो रहे हैं।
हालांकि जो ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन है इसने कहा है कि अगर सरकार ने फिर भी हमारी मांगें नहीं मानी तो उसके बाद ये देशव्यापी हड़ताल किया जाएगा। हालांकि कुछ लोगों का ये भी कहना था कि कुछ जो निजी वाहन चले भी तो उन निजी वाहन चालकों ने अनाप शनाप किराया वसूला। जहां किराया सौ रुपये से दो सौ रुपये के बीच होता है, वहां चार सौ से पाँच सौ रुपये भी निजी वाहनों ने किराया वसूला। जो निजी जो ऑटो चलाने वाले जो चालक हैं या इस तरह के ओला वगैरह जो संचालित करने वाली कंपनियां हैं, यहाँ भी रेट काफ़ी बढ़ा दी गई। इस तरह से काफ़ी मुश्किल स्थिति देखने को लोगों को मिली है और इस हड़ताल का एक व्यापक असर वैसे देखा गया है। वैसे तो लगभग सभी स्कूलों की छुट्टियां पहले से ही कर दी गई थी, सिर्फ वही स्कूल खुले रहे जिनके अपने निजी वाहन थे। लेकिन जो लोग भी प्राइवेट वाहनों पे जिन्होंने भरोसा किया था, जो प्राइवेट वाहनों के ज़रिए स्कूलों का संचालन करते हैं, बच्चों को ले जाने ले आने का काम करते हैं, वो स्कूलों ने पहले से ही छुट्टियां घोषित कर दी थी। तो कुल मिलाकर सुबह छः बजे से लेकर रात के दस बजे तक का यह आह्वान किया है वैसे ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने, लेकिन लगता है कि शाम छः सात बजे तक इसका असर ज़्यादा देखने को मिलेगा। अब देखना है कि जिस प्रकार का अल्टीमेटम दिया है ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने, उसके बाद सरकार इसमें कुछ परिवर्तन करती है या नहीं। अगर ऐसा नहीं करती है जैसा कि एसोसिएशन का कहना है, तो उसके बाद देशव्यापी हड़ताल किया जाएगा। इसमें चार पांच मुख्य तौर पे मांगे इसमें शामिल किया है ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन ने। जो पहली मांग वही है कि पहले सरकार अपनी व्यवस्था को, सिस्टम को दुरुस्त करे, उसके बाद चालान की रकम को बढ़ाए। और दूसरा जो ये कहा है कि जब तक सरकार इस व्यवस्था को दुरुस्त नहीं करती है तब तक इस नए एक्ट को लागू न किया जाए। और इसके साथ अन्य भी जुड़ी हुई मांगे हैं ट्रक एसोसिएशन की खास तौर पे। अब देखना होगा कि सरकार इन मांगों पे क्या विचार करती है और आने वाले दिनों में क्या इसका कोई निष्कर्ष निकलता भी है क्या। फिलहाल इतना ही, नमस्कार।
InKhabar चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।